सब्सक्राइब करने के लिए लो लाइट वीडियो बहुत खराब है गोपर ही रोटन की तो जहां पीपी लाइफ थोड़ी दिखे कि हम वही पर ही रिकार्ट करेंगे बागी अभी हमें बात्रूम में और अभी सुबह सुबह नमास पढ़ाए और रिकफास्ट के तियारी हो रही है आज का दिन बहुत बढ़ा होने वाला है बड़ा मतलब लंबा होने वाला है क्यो कि इसको नो हल्का तेरों को तेस्ट जल्दी आएगा कि चलाना है खलिस को चाय तेस्ट करों कि अल्का ब्राव मुझे बस कवाब एक बेधरी में कवाब बन रहा है कि बेच चाय चलिए रहा है कि अचिक होव इस हुआ वह थी जल्ली मकौत खुब के बनेता है । Good कि बतन कभी बनाने वालошक बहुत रोल होता है जो टेस्ट बड़े ड़ेग में की बिर्यानी होता है कि घर के में होता है वो उत्रा मोटा है उसको हीट और फो अलेगा नहीं हो इस सुबह सुबह तो बना ले वीडियो को आप बना लो दिखा देना गरवाज है कि देखे लिए सर्म अर्शाल अजन्दा आख सब्सक्राइब तब्वे में बहुत ज्यादा था इसा जिप फाइल बन गई तो कि अ क्षेज़ निए इस्टेट करच आप सब्सक्रान इस निए क्षिए सब्सक्राइब माई क्वार्प जाएँ रोटे उन्को शुरू करो स्कोपानी इसमें से तो थंड़ पानी इसमें छाहिए तर आप जमाया है ने ने थंड़ ने चेस तरफर निए उनल प्रसे जब तो अभी यह भी यह भी यह भी तो अभी नाश्ता कर लेते हैं और बिलेंगे जब बाहर निखिने तो अभी ताइम हो गया है दुपहर के 12 बच के 40 मेंट हम बैठे हैं डबल डेकर बस पर दुबई की जा रहे हैं अभी एक एक एसी इंटर्व्य है फोटोग्राफी वगरा जेलिए फोटोग्राफी के लिए तो जा रहे हैं देखने को क्या है वहां पर क्या सेना थोड़ी जाएगी और उसके बाद एक किलो मिटर तक चलना पड़ाएगा तो हम में फाइनल जगा पर पहुंचेंगे इस बाद ये बस का नजा रहा है हम पैठे हैं अब उपर वाले फ्लोर पर इसलिए आपको जो जीज़र देख रही होगी ना सब नीचे दिख रहोंगे तो कि एक जब उतरेंगे तब बाहर से आपको दिखेंगे कि बाहर से कैसी बस लगती है तो गर्मी बहुत जाद है आज और उसके बाद में होडी पैनी है कि मेरे हाथ बुरा काला हो रहा है होडी सी होगा कि फोड़ा ठंटा रहेगा थोड़ा भूप से बचाव रहेगा तो इस जर् एंट एंट ब Hmm तो वेलकम टू रासल खोर इस जगह का नाम है रासल खोर आई एंडी और में भी जू डेस्टिनेशन है वह वहीं कहीं आसपास कहीं होगी टीपिकल पुराना दुबाई है यह जहां पे रेत सैंड सब जगह है और मैं डेस्टिनेशन इस लाइक वन किलोमेटर फ्रम वे और मैं करेंट लोकेशन और राइट नाम हीट बहुत है गर्मी बहुत है इसलिए मास्क भी इसको लगा लेते है थोड़ा सा मास से ना गर्मी से भी रहत मिलती है यह बैसिकली यह कार मार्केट है कि मार्केट है यहां पर सेल होती है और यसी जगह पर हम आये हैं किसी काम से इस लाइक दी इंटेडियर ऑफ दी दुबई गर्राश करें यहां देखें फेली और लाइक जहें से वायाए नाम बनाव वेल बहुत सारी गाड़िया है पता नहीं सूपर कार है के नहीं देखते हैं चलके अंदर बाकी अभी इस गेट से इंट्री लेते हैं और मिलते हैं थोड़ दर के बाद के विंटेज गाड़िय है रोयल शेलून कराउन करके घंड़ करके चाइनीज ही चाइनस हाई हो यह भी टोयोटा है पदा नहीं कौन सी मार्केट में आके हम बढ़ते बढ़ते यह टोयोटा प्रायोस इसका हम एड देखते थे मैगजीन पे बहुत पहले बहुत इसका अच्छा इसका वो डैशबोर्ड वगरा होता है चलो काम कर लेते हैं उसके बाद बाकी बाते बाद में करेंगे जिदर देखो नज़र आता है ये मनज़र अजब बुरा हाल है गाड़ियों का ये मनज़र, जहां देखो वहाया है छोटी, बड़ी हर तरा की गाड़िया है और इस जगहपर हमें देखती है, काफी यूनिक गाड़ी इसमें लिखाहा है पजेरो लेकिन से अगे छोटा से ल बड़ी अनोखी गाड़ी है पक्कर ये चाइना साही होगी और चाइनीज यहां लिखा भी है हर तरफ गाड़ियां ही गाड़ियां कार ही कार इस पर शीट इनोगो ने चड़ा हुआ है ताकि धूप से कलर खराब नहों यह है टोयोटा को रोला जो पकिस्तान की बहुत जादा फेमस गाड़ी है और यह लैंड कुरूजर मैनुवल ट्रांसमिशन बहुत गाड़ियां है तरफ टाइम हो गया है दो तीस दाई बज गया है तो पैर के और यह पीछे जगाती जहां पर वैकेंसी थी इंडीड पर और उसको देखकर आये थे हम इस जगह पर लेकिन यहां आकर पता चला कि वह जो जॉब थी ना वह खतम हो चुकी है और उस पर किसी ने कभजा कर लिया है उस जॉब पर तो अब हम यहां से जा रहे हैं वापिस तो एक्स्ट्रीम आटो करके है आप भी अगर लेकिन वह जो जॉब है ना भी इंडीड पर ही है इंडीड से हाटी नहीं है हलाकि वह वाकैंसी फुल हो गई है तो दुबई में जॉब इस तरह ढूनना पड़ता है दरदर ठोकरे खाने पड़ती है इस जगह पर जो जॉब थी वह मेरी फील्ड से रिलेड़ेट थी याने की सिनमाटोग्राफी और फोटाग्फी जैसा कुछ था काम लेकिन वह था अभी है नहीं वह अभी चला गया है मेरी जैसे दो-तीन लोग और आय थे जब वापस जा रहे है वह जो एक ब्लू जीन और ग्रे शर्ट टीशर्ट पहना था वो भी आया था इसी चक्कर में कि इसी लिए कि यहां पर वैकेंसी एक थी इंडीड पर तो उसने अपलाई किया होगा और अपलाई किया होगा तो उसने आया होगा कि you can go to the place the working place आज का दिन थोड़ा अजीब सा गुजरा सुबह में आपने देखा होगा कि मेरे बेर्ड थी अभी हमने बेर्ड कटवा लिया है बिल्कुल अच्छा सा लुक बना लिया है तो अभी हम जा रहे हैं वापिस और देखो भी कहां जाते हैं जहां भी जाएंगे आपको बता देंगे भरवालों को भला ही ना बता है लेकिन आपको बताना पड़ता है कि हम कहां फिलाल हमें जाना है बस स्टॉप और बस स्टॉप जाने के लिए हमें गूगल मैप देखना पड़ेगा और एक कार हमें दिखी है मेरे पीछे यह पॉर्शे जी टी 3R S सुपर कार है काफी तेज भागती है परपल कलर काफी अच्छा लग रहा है अंदर से देखो कैसा लग सब्सक्राइब करते हैं यहां पर जारी लगिए न तो अंदर हम जा नहीं सकते हैं और परसों हमने वीडियो बनाया था टियोटा हीलक्स की यह मेरे पीछे हैना यह सब हीलक्स है है लॉक्स होता है जो भी बाता है यहां फेगो कितनी कॉमन है इनलब यह वाली थो थोड़ा सब के अपने अलग-अलग सेक्शन्स बने हैं उस तरह से गाड़ियां बिखती हैं और यहां पर दोको सिर्फ मर्सीडीज और बीम्ड़ू है जो की प्रीमियम गाड़ियां है नौट दी स्मपल ऑन अपनी बात बता है तो परस्थ यह की गाड़ियां बहुत पसंद एक टोयोटा की लाइड क्रूजर है यह पीछे से खुली वाली है ईपिर कप ताइप की है इसे फाद की गाड़ियां में बहुत पसंद यह अ बहुत पसंद लेकिन सिंगल की है land cruiser अब पीछे थोड़ा सा लगेज के लिए इस पेस से कितनी बड़ी गाड़ी है हाइट कितनी जादा है यह सब डेजर्ट में चलाने के लिए डेजर्ट साफारी के लिए और यह देखो सुजोकी एको का छोटा वर्जन आगे से पिछका दिया गया है यह भी सुजोकी है एवरी लाड़ी ऐसे कर कुछ नाम है और इसमें पता है देखने वाली बात यह है कि यह जो गाड़ी है यह फोर विल ड्राइव है अब पता नहीं है इस टीकर है या फिर वाकई में फोर वि लेकिन बिल्कुल गंदी है बुरी हालत में है लेकिन जैसे भी हालत में है तो लिमेजीनी और यह हम पहुंच गए ट्रक्स के डिपार्टमेंट में यह सब ट्रक्स है लगे हुई आई सूजू टोयोटा मित्सुविशी कैंटर इसका नाम सुना सुना लग रहा है किसी फिल्म में देखा है ट्योटा डायना लाइट एस यह पता नहीं कौन सी सामने से ओमनी लग रही है पिकप ओमनी यह आई सूजू इस मुझ भी हाइलक्स तो यह सब पूरी ट्रक वाली लाई नहीं है इधर हम वो इसलिए पहनी है क्योंकि हूडी से ना सूरज से प्रोटेक्शन मिलती है और अंदर थोड़ा टेंपरेचर नॉर्मल रहता है पतले कपड़े होते हैं उसमें बहुत जादा धूप लगती है और इस तरह कि दुबई और सौधी जैसी जगाओं पर धूप जोती है बहु सोपर कार्स थों को देखी नहीं लेकिन सूपर वहिकल में लिया और सूपर वहिकल को हिंदी बोलते हैं ट्रैक्टर हिंदी में इंग्लिश में भी बोलते हैं और यहां पर एक नहीं है, पूरी फॉज है, यह गेट है, और पूरी जो सिकन हैंड की मार्केट है, पीछे थी, कुछ मार्केट आगे भी है, हमको दिखाई दे रही है, लेकिन इधर सब छोटी-छोटी गाड़िया है, बहुत चटक धूप है, गर्मी का अंदाजा लगाए नहीं जा सकता क्योंकि घर में इतनी जादा है कि क्या अंदाजा लगाए, कम तो कर नहीं सकते हैं, सुलूशन देख सकते हैं, prostu यह है कि हमें बस मिले और बस से हम सीधे वापस जाएं, सेंटर पॉइंट बस अड्डा हम देख रहे हैं बसड़ा कहां पर बसड़ा कहीं सामने होगा इधर पूरा अरेकिस्तान है तो इस जगा आने का कुछ तो फैदा हुआ नहीं ना सूपरकार दिखी ना जॉब मिली सिर्फ मिला तो एक हैश्टाग हैश्टाग डी एजड अब इसको हम अपने चैनल पर इस वीडियो पर डाल कर देखते हैं कि क्या होता है क्या मिरेकल होता है यहाँ से सीधे घर जाएंगे घर जाके सो जाएंगे और अराम करेंगे फिर से अगली जॉब की तलाश पर निकलेंगे जब तक वीजा मेरा यहाँ है तब तक हम जॉब देख रहे हैं मिल जाती है तो अच्छी बात है नहीं मिलती है तो भी अच्छी बात है क्योंकि सब कि कि एस वीडियो को करना अभी यहीं पे बंद तो थैक्स को वची वीडियो I hope you like this वीडियो for any reason if you want to comment you can comment also you can share this video and please don't forget subscribe मैं चैनल अंजाना मुसाफिर in the next video till then goodbye और चलते-चलते हम आ गए हैं थोड़ा इधर side और यहां आपर हमको दिख रहे हैं खजूर के फ़ल बिल्कुल हां से टच हो रहे हैं मेरे इधर तो बिल्कुल पके पके हैं बिल्कुल रेड कुछ नीचे भी पड़े हैं झाल में झाल में जाल में झाल में झाल में खर तो रहे हैं